की पल्ली गांधीनगर के रूपाल गांव में आयोजित की गई। नवरात्रि की नोम की रात को एक पारंपरिक पल्ली आयोजित की गई। गांधीनगर के रूपाल में माताजी की पल्ली पर हजारों किलो घी का अभिषेक होने से घी की नदियां बहने लगी। क्या है सालों पुरानी पल्ली की मान्यता, देखते हैं स्पेशल रिपोर्ट।
गुजरात के गांधीनगर जिले के रूपाल गांव में घी की नदियां आज से नहीं बल्कि सदियों से बहती आ रही है। नवरात्रि में गुजरात के गरबा की जितनी तारीफ होती है उतनी ही मशहूर रूपाल की पल्ली भी है। माता की पल्ली पर लाखों लीटर घी डाला जाता है और इसकी नदियां गांव की गलियों से होकर बहती है। यह पल्ली आसो सुद नौम की रात को निकलती है। आइए जानते हैं इस पल्ली का क्या है धार्मिक महत्व। पांडव काल से शुरू हुई वरदाय माता की परंपरा रूपाल गांव में आज भी जीवित है। हर साल नवरात्र के नौवें दिन वरदायिनी माता की पल्ली भरी जाती है। वरदायिनी माता की पल्ली के साथ तीन किंवदंतियां जुड़ी हुई है। वरदायिक माता देवस्थान संस्था के अनुसार त्रेता युग में भगवान श्री रामचंद्र अपने पिता की आज्ञा का पालन करने के लिए वन में चले गए। फिर भरत मिलाप के बाद श्री श्रृंगी ऋषि के आदेश पर वह लक्ष्मण और सीता माता के साथ श्री वरदाई माँ के पास गए, पूजा की और प्रार्थना की। प्रार्थना करने के बाद श्री वरदाई माता प्रसन्न हुई और भगवान श्री रामचंद्र को आशीर्वाद दिया और उन्हें एक दिव्य वस्तु दी जिसे कहा जाता है शक्ति। लंका युद्ध में भगवान श्री रामचंद्र ने अजय रावण का वध इसी बाण से किया था। पल्ली का अर्थ है माँ के लिए घोड़े रहित लकड़ी का रथ। सबसे पहले पांडवों ने सोने की पल्ली बनाई। कहते हैं यह पल्ली सर्वधार्मिक समानता का प्रतीक है। Bureau report, GSTV.